दोस्तो यहाँ पर जो आप देख रहे हो इसका नाम है पॉट टाइम अल्ट्रा जी हा दोस्तो आज कल जो है स्लीब जो है बहुत ही एक इसेंचेल है हमारे हुमेन बोडी के लिए जी हा दोस्तो अगर आप प्रॉपर नीन नहीं लोगे तो आपका बोडी जो है प्रॉपर तर और काफी अच्छी तरीकी से काम कर सकते हो इसमें हर वो सिस्टेम आपको मिल जागा बिजली से लेका हर वो फेसिल्टी है मतलब आपको एक्स्ट्र नॉइज बगर नहीं आएगा और काफी शांती मिलेगा मतलब इधर उदर का साउंड बगर नहीं आएगा मुझे तो पहनना बहुत जरूरी है और में भी आपको सज्ट करूंगा कि आप कहीं पर निकल रहे हो तो माक्स जरूर पहने बट यह आप देख सकतो माक्स पहन के जाना जो है बहुत यह दिक्कत भर आ जाता तो उसका सलूशन यह ट्रैंस्परेंट माक्स जी हा दोस्तों यह नेक्स जुद्ध हवा ले सको जी हा दोस्तों यह पर दो इलेक्रिक फैन है और यह एक बार बार इसको रियूजबल है और यह बार बार चार्ट कर सकते हो मतलब ट्रांस्पारेंट भी है देखने में भी अच्छा है और काफी हेल्दी भी है और मतलब एर भी काफी कूल है और जी दो आशकल काफी लोग सुनते और इंडिया में तो यह म्यूजिक का क्रेस कुझ आलागी लेवल पर है जी हा दोस्तों मत हैटफोन्स लगा कि म्यूजिक जो काफी कम लोग सुनते है अगर हैटफोन्स लगा बते विए उतना एफेक्टिव नहीं होता है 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 कानों में दर्द करता है तो उसका सलूशन है यह डॉम हेटफोन जी हा दोस्तों यह आप देख सकते हो ब्लुटूथ से कनेक्ट होने वाला एक बहुत ही जो है अमेजिंग हेटफोन है पूरा नॉइस के साथ आता है बाहर का को एक्स्टा साउंड ने आएगा मतलब म्यूजिक इंड चाक आउट करना नेक्स्ट जो इनोबिटिव गेजट है काफी कूल है देख लीजे क्या कुछ एक बार पहले दोस्तों यह आप देख रहे हो इसका नाम है जैंजो स्मार्ट रिंग जी हा दोस्तों एक नेवल टेक्नलोची है जी हा दोस्तों यह जो है एक रिंग है आप ज जैंस कर सकते हो ब्लुटूथ के करनेकर थ्रूज आप फोन को जहें बात कर सकते हो और आप डेटा बगरा इसमें स्टोर कर सकते हो साथ इसाथ दोस्तों इसमें वहाँ से चाके इसको खरीच सकते हो तो अगला जो इनोबेटिव गजट है देख लीज़ एक बर पहले क्या क दोस्तों आशकल इंडिया में ब्लॉगिंग काफी जोरो शोरो से चल रहा है यूटूब और फेस्बूक के बज़े से जी हाँ दोस्तों तो ब्लॉगर्स के लिए यह वन अप दा बेस्ट कैमरा है अक्सर जो हाथ काफी बीजी रहता है और हम जो है कुछ अमेजिंग जो व देख रहा है मतलब आप जो देख रहा हो उसी को रेकॉट कर रहा है यह तो वन अप दा बेस्ट है व्लॉगर्स के लिए डेस्क्रिप्शन में है दोस्तों चेक आउट करना अगला जो इनोवीटिव गैजट है काफी कूल है देख लीजे पहले यहां पर क्या कुछ एक बर ओके दोस्तों यह जो आप देख रहे हो इसका नाम है और वीट विल्स जी हाँ दोस्तों इमेजिन करो जो है स्केट बोट्स या फिजे या पर स्केटिंग अब देख सकते हो काफी अमेजिंग होता है एक फुली सरक पर तो उसका नेक्स लेवल एक्सपिरेंस है यह और वी स्केट कर सकते हैं यह जो है इसका नाम है और ढरोरा जीह जो है दोस्तों बहुत ही इनवेटिव गजेट आब जीए हैं दोस्तों बहुत ही इनवेटिव करशेट अब देख सकते हो यहाँ पर जो लोग कंप्यूटर लैपटप जादा उसकरते हों उनके लिए बहुत ही ऐलपफुल लेख सकते हो एक लेजर लाइट जो आपका माउस का काम कर रहा है जी है दोस्तों आपका जोगा डेक्स का सरफसे उसको पूरा एक लेजर सब्सक्राइब करने से हाथों में काफी साथ होता है तो मैं इसको यूज़ करने की कोशिश करता हूँ दोस्तों तो काफी हलपफुल है देख सकते हो मतलब लेजर के थ्रू जो है आपकी माउस को एक निया लुक्स दे रहा है तो इसके बार में क्या खेल है कॉमें शेक्शन में बताइए और डिस्क्रिप्शन में लिंक है चेक आउट करें नेक्स जो गैजट है क्या कुछ है दे सकते हैं दोस्तों कुछ इस तरह किसे फोल्ड होने पर देख सकते हैं एक नॉर्मल बैक जैसा बन जाता है बट यह एक इलेक्रिक स्केट बोड़ है जी हाद दोस्तों इसको जो है आप जो है रिमोट के थूँ ऐसे कंट्रोल कर सकते हो और इसका जो है टैन किलोमीटर है जी दोस्तों अगर बगरा कर सकते हो आप जागे अगला जो इनवीटिव प्रोड़क्ट है देख लिए इस तो पहले क्या कुछ एक बार के दोस्तों यह जो आप देख रहे हो इसका नाम है हीरो आर्म्स जी हाँ दोस्तों अगर आईरन में बनना चाहते हो तो यह वन अप देस गैजट आप जो इसको यूज कर सकते हो जी हा दोस्तों देख सकते हो यह जो है 3D प्रिंटिंग टेक्नोलोजी से बना गया है आप देख सकते हो यह हाथ को कुछ इस तरह किसाब हाथ में पहन के जो हर वो मूवमेंट को कर सकते हो जो आईरन में करता था या फिर आप जब इस बागर हो गया या फिर राइटिंग बगर को काफी इंप्रूब कर सकते हो इसमें प्री रेकॉड या फिर प्रिसेट करना है बच्चों से लेकर एडल्ट हर किसे का पात जो है यह मतलब हर को यूज कर सकता है इसको अपने हिसाब से और जो किसी भी हाथ में एज़स्ट हो जाता है क्योंकि इसको 3D printing technology से जो है बनाया गया है तो बहुत ही अच्छा material से बनाया गया है मतलब देख सकतो technology कहां से तक पाँच गया तो दोस्तों description में check out बगर करना दोस्तों अगला जो innovative gadget है काफी cool और innovative है पहले देख लीजिए पहले क्या कुछी एक बड़ है आपे इस गैजट के तुर्फ देख सकते हो वहाँ पर hidden camera तो नहीं especially लेर्कियों के लिए जी हाँ दोस्तों या फिज आप मॉल बगरा में जाते हो तो clothing बगरा जो ट्राइल रूम में होता है उस जगा पर आप देख सकतो कुछ इस तरी किसी जब जहापी hotel ओयो बगरा हो गया फि पर भी जाते हो वहाँ पर मतलब बगरा कर सकते कोई spy camera तो नहीं है कि आपके रूम bedroom को spy कर रहे तो यह आप देख सकतो बटन को यहाँ पर प्रेस करने से एक रेड लाइट निकलता है काफी powerful आप जो इसको दो फीट से 45 फीट यानिकि 2 फीट से 45 फीट की दूली तक पूरा रूम को scan करके देख सकतो कहीं पर hidden camera बगरा नहीं है ताकि आप आप प्राइबेसी बर करा रहा है जी हाँ दोस्तो मेरे इसाब से लड़कियों के पास यह होना चाहिए ज्यादा travel बगरा करता है तो दोस्तो अगला जो innovative gadget है काफी cool है देख लीजे क्या कुछ है पहले एक ब अच्छे जब टैबलेट्स बगरा को मोबाइल पीसी लैप टॉप हर वो चीज़ को जैप चीज़ को जैश्टर के थूप ब्लूटूथ कंट्रोल के थूप और आप जब्सक्राइब कर सकते हैं अपने स्मार्ट टीवी पर टाइप कर सकते हैं और वी आर टेक्नलोजी जी ह दोस्तों यह एंड्रोइड, विंडोस, मैक, लीनेक्स हर वो गैजट में जो है यह पर फीट हो जाता है मतलब आपने हाथों को हिला के मतलब कम्प्यूटर, टैबलेट, फोन सब कुछ जो आप कर सकते हो तो दोस्तों अगला जो इनोबेटिव गैजट है काफी कूल है डेस जो है एक cycle भी और एक bike भी है साती साथ दोस्तों अब देख सकतो पूरा फ्यूचरिस्टिक दिखने में लगता है और यह इलेक्ट्रिक से चलता है और पैडल से भी चलता है अब देख सकतो इसके जो है टायर जो है दोस्तों इसमें कोई spoke नहीं है साती साथ दोस्तों इसका लेट जलता है जिसको आप मोबाइल के थ्रोच अगर चेंज कर सकते हो और साथ इस वीडियो को दोस्तो यूटूब पर देख रहो ना तो इस वीडियो को लाइक करो और इस वीडियो को जो है कॉमेंट करके बता हो कि कौन सा गेज़िट सबसे अचा लगा आप कौन से गेज़िट को खरीदना चाते हो साथ इस दोस्तों अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके रख देनो क्योंकि ऐसे मज़दार वीडियो आते रहते हैं और साथ इस अब दोस्तों एक और र झाल